Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं ताबिता और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपना balance of payment chapter start करेंगे, जो कि बहुत छोटा और बहुत आसान चैप्टर है और cbse पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट भी है, लेकिन काफी इंटरेस्टिंग चैप्टर है गाइस balance of payment. सो सबसे पहले स्टार्ट करने से पहले गाइस अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें फॉर न्यू मोर वीडियोस। और हाँ जी, आप अपने डाउट मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। इंस्टाग्राम पर आईडी है Tabita massey। अब स्टार्ट करते हैं गाइस हम अपने चैप्टर को, जिसका नाम है balance of payment. Balance of payment होता क्या है गाइस? जो बेसिकली हमारे और बाहर के देशों के साथ जितना हमारा ट्रेड हुआ है, जितने हमने उनके साथ डीलिंग करी है, चाहे, अ, सामान खरीदने में, चाहे सर्विसेज में, चाहे एसेट खरीदने में, चाहे लोन लेने में, सारा रिकॉर्ड किया जाता है इसमें। किसमें? Balance of payment में। सो balance of payment एक अकाउंट, एक अकाउंटिंग स्टेटमेंट है। क्या है? अकाउंटिंग स्टेटमेंट। अकाउंटिंग का मतलब तो आप अच्छे तरीके से जानते हो, अकाउंट से रिलेटेड एक स्टेटमेंट है that provides a systematic record, जो हमें क्या प्रोवाइड करती है? एक सिस्टमेटिक रिकॉर्ड प्रोवाइड करती है। किस चीज का systematic record? Of all the economic transaction, सारी इकोनॉमिक ट्रांजैक्शंस का रिकॉर्ड प्रोवाइड करती है। और वो ट्रांजैक्शंस इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन होनी चाहिए। इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन बोले तो जिसमें हम मनी इन्वॉल्व होगी, जिसमें इन्वॉल्वमेंट किस चीज़ का होगा? ऑनरशिप का होगा, एसेट्स का होगा, गुड्स का होगा। वो इकोनॉमिक ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करते हैं between the resident of a country and the rest of the world, यानी कि हमारे देश के रेजिडेंट के साथ हमारे देश का क्या व्यापार हुआ है पूरे जहान के साथ, उसे हम उसमें रिकॉर्ड करते हैं और उसको क्या कहते हैं हम? Balance of payment. तो balance of payment का मतलब क्लियर हुआ ना, क्या होती है? एक अकाउंटिंग स्टेटमेंट होती है जो क्या रिकॉर्ड करती है? इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन किन के बीच में? Between the resident and the rest of the world in a given period of time, यानी कि एक साल के अंदर हम लोगों का बाहर वालों के साथ जो भी लेन देन हुआ है सब इसमें रिकॉर्ड किया जाता है। अब ये अगर अकाउंटिंग स्टेटमेंट, तो गाइस एक चीज तो आप लोगों को क्लियर होगी एज अ कॉमर्स स्टूडेंट कि हमारा एक साइड क्रेडिट साइड होती है और एक साइड डेबिट साइड होती है। इनकम इज ऑलवेज क्रेडिटेड, जब जब हमारे पास पैसा आएगा क्रेडिट करेंगे और पैसा जाएगा तो डेबिट करेंगे। अभी आपने कुछ चीज बाहर से खरीदी, इंपोर्ट किया, पैसा जाएगा डेबिट होगा। आपने कोई चीज एक्सपोर्ट करी, आपके पास पैसा आना है, क्रेडिट होगा। तो income is always credited and expenses always debited. तो ये एक स्टेटमेंट की तरह होते हैं जहां पे हम अपने इनकम को और अपने खर्चों को लिखते हैं और एट दी एंड हम ये पता लगाते हैं कि भाई हमने कितना ट्रेड कर लिया या बाहर वाले हमारे साथ कितना व्यापार करके चले गए, बिजनेस करके चले गए और कितना पैसा हमारे पास आना है और कितना हमने उनको देना है। तो ये सारा रिकॉर्ड किया जाता है balance of payment में। अब गाइज इसमें जो दो बहुत इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, first one is the economic transaction, यानी कि balance of payment economic transactions को रिकॉर्ड करती है। इकोनॉमिक ट्रांजैक्शंस कौन सी होती है? और those transaction which includes the transfer of ownership, Transfer of goods, transfer of, uh, services, किसी भी चीज़ का विच इन्वॉल्व्स द मनी, उन्हें हम इकोनॉमिक ट्रांजैक्शंस कहते हैं। सो, सबसे पहले एक इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन होती है विजिबल आइटम्स की। विजिबल आइटम बोले तो जिन्हें हम देख सकते हैं, छू सकते हैं। अब कौन कौन सी हो सकती है? अनलिमिटेड है भाई, आपने कोई फ्रिज मंगाया, टीवी मंगाया, लैपटॉप मंगाया, ये सारी क्या है? विजिबल आइटम्स है। तो आप इसमें अगर डील करते हो वो विजिबल आइटम है। अब इनविजिबल आइटम कौन सी होती है गाइस, जिन्हें आप देख और छू नहीं सकते। आपने बाहर से कोई सर्विस ली, लैपटॉप रिपेयरिंग की सर्विस ली, सॉफ्टवेयर अपडेशन की सर्विस ली, तो ये सारी इनविजिबल आइटम्स में आता है। बैंकिंग सर्विस ली, इंश्योरेंस सर्विस ली, एनी सर्विसेज, वो इनविजिबल आइटम में आता है जिन्हें आप छू नहीं सकते, टच नहीं कर सकते, राइट। उसके बाद होते हैं guys unilateral transfer. Unilateral transfer को अनरिक्विटेड नाम से भी जाना जाता है। ये क्या होता है? यूनिलेटरल ट्रांसफर होता है गाइस जब आपका कोई बाहर से रिश्तेदार पैसा भिजवा दे आपके लिए, तो उसे यूनिलेटरल ट्रांसफर कहते हैं। वन वे ट्रांसफर क्या कहते हैं? वन वे। हमें उन्हें कुछ देने की जरूरत नहीं है, उन्होंने बाहर से आपके अकाउंट में पाँच सौ डॉलर भिजवा दिए। यूनिलेटरल ट्रांसफर, कोई गिफ्ट आ जाना, कोई आपके लिए कोई पेंशन आ जाना, गवर्नमेंट भी हमें समटाइम्स यूनिलेटरल ट्रांसफर करती है। कौन सी होती है? जो बुजुर्गों को पेंशन दी जाती है उसे यूनिलेटरल ट्रांसफर कहते हैं, क्योंकि उसमें गवर्नमेंट कुछ उनसे वर्क नहीं कराती लेकिन उनको पेंशन देती है। इसी तरीके से जब बाहर से हमारे पास कुछ गिफ्ट्स वगैरह आते हैं तो उसे भी यूनिलेटरल ट्रांसफर कहते हैं, वन वे ट्रांसफर। ठीक है, तीन नाम हो गए यानी कि इसके, यूनिलेटरल, अनरिक्विटेड और वन वे। इसके बाद होता है guys capital transfer. Capital transfer किसे कहते हैं गाइस? कैपिटल का रिलेशन किससे साथ होता है? एसेट्स के साथ और लाइबिलिटीज के साथ। यानी कि हमने बाहर जाके कोई एसेट खरीदा या उधार ले लिया, या बाहर वालों ने आके इंडिया में कोई एसेट खरीदा या फिर इंडिया से उधार ले लिया, तो वो कैपिटल ट्रांसफर है। यानी कि हमारे यहाँ का जो एसेट है वो उनका हो गया। So that is capital transfer. तो चार टाइप की इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन होती है एक अच्छे लेवल पर, राइट। अब गाइस रेजिडेंट कौन होते हैं? कौन होते हैं रेजिडेंट? जो हमारे देश में रह रहे हैं भाई वो रेजिडेंट है, राइट। और वो यहाँ पर काम कर रहे हैं तो यहाँ के रेजिडेंट कहलाते हैं। लेकिन इसमें हम किनको इंक्लूड नहीं करते, कौन हमारे देश के रेजिडेंट नहीं है? कोई भी डिप्लोमेट स्टाफ यहाँ पे आके रहता है, कोई भी जैसे एम्बेसीज के स्टाफ है, अमेरिका की एम्बेसी इंडिया में है, पाकिस्तान की एम्बेसी इंडिया में है, चाइना की एम्बेसी इंडिया में है, तो लेकिन वो लोग इंडिया के रेजिडेंट नहीं हैं। कोई भी फॉरेन कंपनी इंडिया में है और उसके फॉरेन के एम्प्लॉयज़ आ रखे हैं, तो वो लोग इंडिया के रेजिडेंट नहीं हैं। कोई भी अगर कोई फिशिंग का काम करता है, जैसे यहाँ पर आता है, पोर्ट पर आता है इंडिया के, फिशिंग कह रही हूँ सॉरी, पोर्ट पर आता है इंडिया के और फिर चला जाता है, तो वो हमारा रेजिडेंट नहीं कहलाता। रेजिडेंट कौन होते हैं? जो इंडिया में एक्चुअल में रहते हैं, उनका इकोनॉमिक इंटरेस्ट होता है इंडिया में। सो, बाहर वालों को हम अपना रेजिडेंट नहीं मानते। अगर कोई फॉरेन कंपनी आके अपने फॉरेन एम्प्लॉयज़ लेके आके काम कर रही है तो वो हमारे यहाँ के रेजिडेंट नहीं है, ठीक है। सो, यहाँ पर हम अपने देश का लेन देन दिखाते हैं किसके साथ? बाहर वालों के साथ, तो इसी को हम balance of payment कहते हैं। समझ आया गाइस इसका मीनिंग?
अब Balance of Payment को गाइस टू पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। फर्स्ट देखो ये जो आइटम्स है ना, फर्स्ट जो हमारा Balance of Payment के जो दो कंपोनेंट्स हैं, पहला कंपोनेंट जो होता है वो होता है हमारा करंट अकाउंट। आप सब इस नामों से बहुत वाकिफ हो क्योंकि आप Accounts पढ़ते हो। एक, एक और होता है हमारा कैपिटल अकाउंट, ठीक है। तो दो टाइप के हमारे अकाउंट होते हैं, एक होता है करंट और एक होता है कैपिटल अकाउंट। करंट अकाउंट में कुछ आइटम्स आती है, कैपिटल अकाउंट में कुछ और आइटम्स आती है, जो कि मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में सिखाऊंगी विद फुल डिटेल के साथ। आई होप गाइस जो आज हमने मीनिंग पढ़ा है, बेसिक कंसेप्ट पढ़ा है, वो आपको क्लियर हुआ होगा। Thank you.